Hello everyone, welcome back to my channel. Biggenr के लिए सिलाई कोर्स में आज हमारा दूसरा दिन है। तो measurement या नाप लेना, हमने फर्स्ट video में सीखा था कि Biggenr के लिए सिलाई में कौन-कौन से टूल्स की आवश्यकता होती है अगर आप Biggenr हैं तो। आज हम सीखेंगे कि measurement या नाप केसे लिया जाता है। नाप लेने के दो तरीके हैं, मैं आपको दो तरीके से बताने वाली हूँ कि आप body measurement से नाप लेते हैं तो किस तरीके से आपको नाप लेना है, और आप क्लोथ पर अगर किसी का क्लोथ लेकर उनका measurement ले रहे हैं तो किस तरह से आपको नाप लेना है। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैं यहाँ पर आपको body measurement किस तरह से लेने हैं वो बताती हूँ। तो देखिए, आपको किसी का भी बॉडी मेज़र बड़े या छोटे का लेना है तो आप इसी तरीके से body measurement लेंगे। देखिए, सबसे पहले हमें हमारे शोल्डर का नाप लेना। तो शोल्डर का नाप लेने के लिए देखिए, यहाँ जो हमारी कंधी होती है वहाँ हम शोल्डर का नाप लेंगे। तो कंधी का नाप लेने के लिए देखिए आप देखिए अब यहाँ पर भी कंफ्यूजन होता है कि हम किस तरह से शोल्डर का नाप लें। तो आपके शोल्डर पर, हमारे शोल्डर के दोनों साइड पर उभरी हुई एक हड्डी होती है, तो आपको उन्हीं से शोल्डर का measurement लेना है। एक यहाँ से यहाँ तक देखिए, इस तरह से उन उभरी हुई हड्डियों पर हम रखकर दोनों साइड हमारे शोल्डर का नाप लेंगे। देखिए, इस तरह से हम शोल्डर का नाप लेंगे। हमारे शोल्डर यहाँ दस इंच आए हैं, तो हम जब निशान लगाएंगे तो इसी नाप से हम निशान लगाएंगे। आप बड़ों का भी नाप लेंगे तो इसी तरह से नाप लेंगे। इसके बाद आ जाता है हमारा चेस्ट। तो चेस्ट के लिए देखिए इस तरह से हम चेस्ट का नाप लेंगे। तो चेस्ट का नाप आर्म देखिए ना आपको ज़्यादा ऊपर टेप रखना है ना ही नीचे टेप रखना है, आपको इस तरह से सेंटर में टेप रखना है और आप सीधा टेप रखेंगे। देखिए इस तरह से सीधा टेप रखना है। और आपकी जब आप measurement ले तो बिल्कुल फिट measurement ना ले, इस तरह से एक अंगुली आपकी अंदर की साइड होनी चाहिए, इतना गैप होना चाहिए, आप इतना लूज इसे रखेंगे। तो ये हमारा चेस्ट का नाप लेने का तरीका है। इसके बाद हम कमर का नाप लेंगे। तो कमर का नाप लेने के लिए देखिए देखिए हमारी बॉडी में जो हल्का सा कर्व वाला हिस्सा होता है, गोलाई वाला हिस्सा होता है, वहीं से हम कमर का नाप लेंगे। कमर का नाप लेने के लिए भी इस तरह से आप एक अंगुली अंदर की साइड रखिए और इतना लूज़ हमें लेना है और ये ले, नाप लेने का सही तरीका है। इस तरह से आप कमर का नाप ले लेंगे। कमर के बाद यहाँ देखिए, इसके बाद हम हिप का नाप लेंगे। इस तरह से यहाँ पर हमें हिप का नाप लेना है। आप बड़ों का छोटों का किसी का भी measurement ले रहे हैं तो इसी तरीके से आप measurement ले। देखिए सर, Biggenr के लिए मैंने बहुत ही सिंपल वे में समझाया कि आपको किस तरह से नाप लेना है। देखिए इस तरह से आप चेस्ट का, कमर का और हिप का नाप लें। हिप का नाप लेने के लिए आप जहाँ नाड़ी बांधते हैं उस जगह से आप गोलाई में हिप का नाप लीजिए। अब देखिए, अगर हमें कुर्ती, टॉप या किसी भी कपड़े की लंबाई नापनी है कि आपको कितना लंबा रखना है, तो आप इस तरह शोल्डर पर अपनी इंच टेप रखकर जिसका भी आप नाप ले रहे हैं उन्हें सीधा खड़ा रखिए और इस तरह लंबाई में नाप ले लीजिए। आपको जितना लंबाई रखनी है आपके कपड़े की उतनी लंबाई आप रख लें। इसके बाद आ जाता है हमारा आर्म होल। देखिए आर्म होल या तीरे का निशान हम शोल्डर और चेस्ट के अनुसार लगाते हैं, पर मैं आपको बता देती हूँ यहाँ के आर्म होल को किस तरह से नापते हैं। देखिए इस तरह से हम आर्म होल को नापेंगे। इसमें भी हम एक इंच का लूज़ रखेंगे। हम अपनी एक अंगुली को अंदर की साइड रखेंगे, इतना लूज़ हमें रखना है हर measurement में। इसके बाद यदि आपको स्लीव्स की लंबाई नापनी है तो इस तरह आप आस्तीन या शोल्डर पर रखकर इस तरह से स्लीव्स की लंबाई या गोलाई नाप सकते हैं। देखिए इस तरह से मैंने बहुत ही आसान तरीके से आपको body measurement लेना बताया। अगर आपको इसमें कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में सवाल पूछ सकते हैं। इसके बाद मैं आपको कपड़े पर कपड़े से किस तरह से measurement लेते हैं वो आपको बता देती हूँ। तो देखिए शोल्डर क्या होता है, चेस्ट क्या होता है, कमर क्या होती है और आर्म होल कहाँ होता है और आर्म होल का निशान कैसे लगाते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं हमारे शोल्डर से। तो देखिए ये शोल्डर या कंधिया, ये जो हमारा हिस्सा होगा ये यहाँ से यहाँ तक लेकर हमारा शोल्डर होगा और शोल्डर में ही हम नेक लाइन भी निकालते हैं। तो आप इसे जब मेज़र करेंगे तो आप इसे दो तरीके से कर सकते हैं। अगर आप कपड़े पर इसे नाप रहे हैं तो इस तरह से देखिए यहाँ से इसे ऐसे रखकर मेज़र कर सकते हैं। यहाँ हमारा आ रहा है ये चौदह इंच हमारे शोल्डर आ रहे हैं। देखिए यहाँ पर ये हमारा चौदह इंच आ रहा है शोल्डर। तो आप जब भी फिर कपड़े की कटिंग करेंगे तो इसे इस तरह डबल फोल्ड में हम कपड़े की कटिंग करते हैं। तो हम इस तरह से इसे चौदह इंच का हाफ इंच हाफ इंच हम सात इंच पर इसे रखकर इस तरह से निशान लगा देंगे। अगर फोल्ड कर कर डबल फोल्ड में इस तरह से कंधी का नाप लेना चाहते हैं तो आप यहाँ नेक लाइन के यहाँ से देखिए, आप सिर्फ कंधियों का नाप नहीं लेंगे, आप पूरी शोल्डर नेक लाइन सहित इसे नापेंगे। देखिए यहाँ पर सात इंच हमारा हमारा सात इंच यहाँ शोल्डर आ रहा है और शोल्डर में से ही हम नेक लाइन भी निकालते हैं। तो हम पूरा measurement यहाँ सात इंच पर कंधी का निशान लगाएंगे। इसके बाद देखिए ये हमारा शोल्डर हो गया। शोल्डर के बाद आ जाता है हमारा आर्म होल। तो आर्म होल शोल्डर से इस तरह गोलाई में देखिए जहां हम आस्तीन लगाते हैं हमारी, उसे हम आर्म होल या तीरा भी कहते हैं। तो यहाँ तीरा देखिए इस तरह से हमारा ये तीरा आ जाता है। इस ये हमारे चेस्ट के अनुसार लगता है, जितना हमारी कंधी और चेस्ट के measurement के अनुसार ही हम तीरा लगाते हैं जाता है। ये जो गोलाई में हमारा निशान है ये आर्म होल है, पर आर्म होल का measurement हम यहाँ लेकर नहीं लगाएंगे। हम कंधी के और चेस्ट के अनुसार हमारा आर्म होल का निशान लगता है। जब हम कटिंग सीखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आप किस तरह से आपको निशान लगाना है। इस तरह से ये जो होती है गोलाई, इसे हम आर्म होल कहते हैं, जहां हम आस्तीन को अटैच करते हैं। इसके बाद हमारा थर्ड जो measurement है वो आ जाता है चेस्ट का। तो देखिए यहाँ पर जो भी बिगिनर है उनके लिए मैं बता रही हूँ कि यहाँ पर जहाँ आपकी आर्म होल ख़त्म होता है वहाँ से आप चेस्ट का नाप करेंगे, उसके नीचे से। देखिए इस तरह से हमारा ये जो हिस्सा होगा हमारा वो चेस्ट का हिस्सा होगा। ख़त्म होते हैं वहाँ हमारा चेस्ट का measurement नापेंगे हम। देखिए इस तरह से ये चेस्ट का और जो फिटिंग की सिलाई लगी हुई है वहीं से हम नापेंगे। हमें ये हमारी एक्स्ट्रा सिलाई है जो सिलाई मार्जिन के लिए हम छोड़ते हैं, पर जब हम आ, किसी भी कुर्ती से या फिर किसी भी टॉप से अगर हम नाप ले रहे हैं तो हम यहाँ जो उनकी फिटिंग की सिलाई है वहीं से नाप लेना है आपको। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर हम चेस्ट नापेंगे। जो हमारा आर्म होल ख़त्म हुआ उसके बाद ही नीचे से हम यहाँ चेस्ट नापेंगे। तो यहाँ अठारह इंच चेस्ट आ रहा है, तो इसका मतलब ये जो हमारी कुर्ती है उसका चौंतीस चेस्ट के नाप से कटिंग हुई है। ये चौंतीस चेस्ट की नाप की कुर्ती है, ये हमारा हो गया। इसके बाद आ जाती है हमारी कमर। अब आप देखिए आपने नोटिस किया होगा कि ये जो हमारा हिस्सा है वो सीधा होता है। इसके बाद ये हल्का सा जो कर्व आएगा, ये हल्की सी जो गोलाई आती है हमारे, ये हमारा आ जाता है कमर का हिस्सा। ये सीधी सिलाई है, यहाँ से सीधी सिलाई रहेगी वो चेस्ट का हिस्सा रहेगा। इसके बाद जो हल्की सी गोलाई वाला हिस्सा है वो हमारा कमर का हिस्सा होता है। तो इस तरह से हम जहाँ हमारा गोलाई वाला हिस्सा है वहाँ इस तरह से इंची टेप रखकर इस तरह से हम कमर का नाप लेंगे। देखिए यहाँ 16 इंच आ रहा है कमर का, तो ये 32 इंच, हमारी 32 इंच की कमर है यहाँ पर। इसके बाद आ जाता है हमारा हिप का निशान। तो यहाँ मैं कुर्ती से नाप ले रही हूँ, तो हिप का निशान इसमें देखिए। इसके बाद आ जाता है हमारा हिप का निशान। तो हिप का निशान अगर आप कुर्ती से ले रहे हैं तो इस तरह से जहाँ हम चाक बनाते हैं पर हम चाक के यहाँ पर इंची टेप को रखकर इस तरह हिप का नाप लेंगे। आपका हिप का नाप और आपके चेस्ट का नाप ये दोनों बराबर ही आते हैं। आपका ये वाला हिस्सा चेस्ट का हिस्सा और ये वाला हिप का हिस्सा, अधिकतर इसका measurement आपको सेम ही मिलेगा। तो देखिए हम यहाँ, हमने यहाँ पर शोल्डर का, आर्म होल का, चेस्ट का, प्लस यहाँ पर हमारी कमर और हिप का निशान देखा है। अब देखिए अगर किसी आप कपड़े से नाप ले रहे हैं तो आपको इस तरह से नाप लेना है और अपने कपड़े पर निशान लगाना।
देखिए इस तरह से Biggenr के लिए मैंने बहुत ही आसान तरीके से किस तरह से हम बॉडी से और कपड़े से measurement ले सकते हैं वो बताया है। आप इन इन, इन measurement की हमको ज़रूरत होती है जब हम कटिंग करते हैं क्लोथ की। I hope आपको मेरा video pasand आया होगा। अगर आपको मेरा video pasand आया तो vedio को लाइक कीजिए और मेरे channel Ko subscribe कीजिए। आपको किसी भी तरह का कन्फ्यूज़न हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Thank you for watching.